नमस्कार साथियों, साथियों आपका हमारे चैनल में हरदीर स्वागत है, आज हम आपको बताएंगे कि जिन जात्कों की जनम पत्रिका में शुक्र, पर्थम बहुं में बैठा होता है, तो क्या लाब देता है और क्या हनूर देता है, साथियों यदि अभी तक आपने हमारा सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज कर लें, ताकि ऐसी तमाम जनकारी भरी वीडियो आपको समय समय पर देखने को मिलती रहे, हाँ आपने ऐसी भावना है, ऐसी इच्छा है कि हमारी वीडियो का लाब लोगों को हो, तो प्लीज हमें शेयर करना न भूले, आज हम आपको बताते हैं, जिन जातकों की जनम पत्रिका में शुक्र प्रथम भाव में बैठा होता है, उनमें क्या-क्या लाब होते हैं और क्या-क्या हानिया जीवन में उठानी परते हैं, साथियों, जिस जातक की जनम पत्रिका में शुक्र प्रथम भाव में होता है, ऐसा जातक जो है सुन्दर विद्वान और सांत प्रिये शुभाओं का होता है ऐसे लोग जो है दूसरों से भी प्रेम संबंद बनाकर रखते हैं जगड़ानुं सुभाओं के कतह नहीं होते कला निपूर होते हैं इने संगीत कला और साथ ही साथ जो है गूर विद्याओं का भी अच्छा ग्यान होता है चिस जातक की जनमपत्तिका में शुक्र प्रथम भाव में बैठता है ऐसा जो जातक है वो सुन्दर अच्छे आभूश्रों को धारा करने वाला होता है और साथी साथ सुन्दर वस्त्रों को भी धारा करने का शौक रखने वाला होता है आईसे लोगों की आईउ जो है वो अधिक होती है यानि कि धीर गायुष्का उन्हें ग्योग भी प्रथम भाव में शुक्र जिस जातक की पत्रिका में बैठता है आईसा ग्यक्ति जो है सौं करने वाला होता है एसे वहाला होता है इसमें कोई शन्दे नेनले कि यदि शुकः सणी से यूथ हो वाले शुक्र वार्साहनी एक साथ बैठ होां तो आईилась से ही स्थ्रियों से कुछ को हानि प्राप्ठ होती है और पूरुस से इस्त्रियों को हानी प्राप्थ होती है यानि कि विप्रीत लिंक के व्यक्ति से हानी प्राप्थ होने की संभवनाइब बनी रहती है तो सच्छो जदी अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज कर ले ताकि ऐसी ही तमाम जानकारी वीडियों आपको समय समय पर बेखने को मिलती रहे हैं हाँ आपके ऐसी भावना है ऐसी इच्छा है कि हमारी वीडियो का लाब लोगों को हो तो प्लीज हमें शेयर करना ना भूने वीश्वर आपको हमेशा सुखी रखे संपन्य रखे वयबहुसाली रखे धन्यवाद